ऐसे व्यक्ति को क्या करना चाहिए जो डेड सीरियस हो डेड और सीरियस आपने कल डेड सीरियस ना होने की बात की थी एक बार की बात है बासरा में एक सूफी फकीर रहते थे बासरा जानते हैं बासरा ये इराग का एक शहर है जो मोतियों के लिए मशूर है या आजकल बंबारी के लिए मशूर है जिस भी चीज के लिए हो तो किसी ने आकर कहा हमें कोई सीख दीजい उनओने मना कर दिया कोई सीख नहीं है इसके बाद और भी खास लोग उनके पास आने लगे और कहने लगे हमें कोई सीख दीजिए उन्होंने कहा कोई सीख नहीं है अब वो सब को सीख देने से मना करते थे इसलिए उनका बहुत नाम हो गया एक दिन उस इलाके में एक महान विद्वान आये, जो सारे ग्रंथों और बाकी बातों में पंडित थे, उन्होंने आकर जोर दिया, आपको सीख देनी ही होगी, आपके पास कुछ ऐसा है जो किसी विद्वान के पास नहीं है, मुझे इसका हिसास हो रहा है, आपको सीख देनी होगी, आप इसे अपने तक सीमित नहीं रख सकते, तो सूफी गुरू ने उन्हें देख कर कहा, मैं तुम्हें सीख नहीं दे रहा, इसलिए नहीं क्योंकि मैं तयार नहीं हूँ, ऐसा इसलिए है क्योंकि तुम तयार नहीं हो, विद्वान बोला, मैं तयार नहीं हूँ, मै मैं खुद ही यहा आया हूँ, मैं ही आप से पूछ रहा हूँ, और आप कह रहा हैं, कि मैं तयार नहीं हूँ. मैं तुम्हें जो सीखतूंगा, तुमसे लेना नहीं चाहोगे। उसने कहा, कौन सी सीख है? क्या तुम तयार हो? मैं किसी भी चीज के लिए तैयार हूँ तो सूफी गुरु भी तर गए और वहां से गंदा सा एक कपड़े का टुकड़ा ले आए और उसे देकर बोले इसे लंगोट की तरह पहन लो अपने सारे चोगे और अच्छे कपड़े उतार दो इसे लंगोट की तरह पहन लो विद्वान ने उस मेले कपड़े को देख कर कहा इसे? इतना ही नहीं मैं तुम्हें एक खाली डबबा और रस्टी भी दूँगा उसे अपने गले में पहन लो और मैं तुम्हें मीठी गोलियां भी दूँगा पेपरमिंट फिर तुम बाजार की सडक में निकल जाओ सारे लड़के तुमें देख कर सताएंगे और पत्थर मारेंगे जो भी तुमें पत्थर मारे तुमें एक पेपरमिंट निकालना और मुस्कुराते हुए उसे एक पेपरमिंट दे देना विद्वान बुला ये तो बहुती मूर्कता भरी बात है अगर मैं ऐसे मूर्कता भरे काम करने लगा तो शहर में मेरा क्या होगा मैंने कहा था ना कि तुम सीख लेने के लिए तयार नहीं हो क्योंकि सवाल यही है क्या आपको अपनी पसंद की सीख चाहिए या आपको ऐसी सीख चाहिए जो आपको रूपांतरित करते सवाल बस यही है तो अब आप ये सवाल पूछ रहे हैं मैं डेड सीरियस हूँ तो सबसे पहले आपको अपने आपको नौन सीरियस करना होगा जो मुम्किन नहीं है तो अपने आपको non-serious करने का एक ही तरीका है कि आप कुछ मूर्खता भरी चीज करें क्या आप कर सकते हैं? क्या आप अभी उठकर एक नाज दिखा सकते हैं? कीजिए थोड़े इंडियन तरीके से कीजिए इंडियन डान्स नहीं, आपको इंडियन डान्स करना है देखिए, आप थोड़े कम सीरिस हो रहे हैं कम से कम डेड तो नहीं है सीरिस तो है, पर डेड नहीं तो अपने जीवन को थोड़ा ढीला कीजिए थोड़ा ज्यादा हसिये खुद को आसपास के लोगों के साथ शामिल कीजिए ऐसे काम कीजिए जो आपको बहुत जरूरी नहीं लगते ऐसे काम मत कीजिए जो बहुत जरूरी हो छोटे-छोटे काम कीजिए आपके लिए सीधे-साधे काम करना बहुत जरूरी है अगर आप जीवन में बहुत जरूरी कामी करते रहे तो अपडेट सीरियस हो जाएंगे बर्टन रसल जो एक अंग्रेज थे बर्टन रसल ने कहा अगर आपको लगने लगा है कि आपको ये बहुत मैत्वपूर्ण काम कर रहे हैं तो छुटी लेने का समय आ गया है तो छुटी का मतलब भारत आने से नहीं है हर दिन 24 घंटे में आपको छुटी लेनी चाहिए अपनी सीरियसनेस से सीरियसनेस इसलिए आई है क्योंकि आप खुद को बहुत एहमियत देते हैं आप खुद को एक महतुपूर्ण इनसान मानते हैं मैं चाहता हूँ कि आप खुद को इस स्तित्व में धूल के एक कंड की तरह देखें कल सुबह अगर आप गायब हो जाएं तो बेशक भारत में कोई आपको मिस नहीं करेगा यहां तक आस्ट्रेलिया में भी लोग ज्यादा चिन्ता नहीं करेंगे कुछ मुठी भर लोग याद करेंगे और वो भी कुछ दिनों में भूल जाएंगे है के नहीं? कुद्रतुफ करती है आप चले जाएंगे और इस दुनिया को कुछ नहीं होगा सब कुछ अच्छे थरीके से होता रहेगा आपके न रहने पर भी हर इनसान को अपने जीवन के हर क्षण में इसके प्रती जागरूक रहना चाहिए इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि सारी दुनिया आपके बारे में क्या बूलती है इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप कितना महत्वपूर्ण काम कर रहे हैं आपको ये समझना चाहिए कि कल सुभा आपके बिना संसार बहुत मज़े से चलेगा आप चाहे जो भी हो है कि नहीं अगर आप खुद को लगातार ये याद दिलाते रहेंगे तो आपके पास सीरिस होने का कोई कारण नहीं होगा डेड होने का तो बिलकुल भी नहीं और अभी से डेड ना हो उसके लिए समय आएगा अभी जिन्दा रहने का समय है मज मात Rubद नहीं ऑट बिल्सी कलिए और रहना समय को पिले McMill कि उसके उमी येजजम